Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं यूनिट नंबर टू से रिलेटेड जो 23 क्वेश्चंस दिए गए हैं Quantum में, वो प्लस कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेरे पास नोट्स में हैं वो आपके साथ डिस्कस करूंगा और कोशिश करूंगा आपको कि कम से कम टाइम में मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को आपको समझा सकूँ, राइट, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो इस, इस पर्टिकुलर वीडियो में पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है, what do you mean by flow chart. तो फ्लो चार्ट क्या है कि ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है क्या कि flow chart is basically a diagrammatically representation of the procedure for solving a problem. तो एक किसी प्रॉब्लम को हम आ, किस तरीके से सॉल्व कर रहे हैं उसको डायग्राम के तरीके से समझाने को ही या रिप्रेजेंट करने के तरीकों को ही क्या कहते हैं, फ्लो चार्ट कहते हैं। तो इसमें प्रोग्रामर क्या करता है कि कोई भी उसे जो प्रॉब्लम दी जाती है उसको वो डिफरेंट पार्ट्स में ब्रेक करता है और फिर उसको सॉल्व करता है, ठीक है ना, with the help of a pictorial representation, ठीक है ना। एक बार, क्योंकि देखिए एक बार आपने ये डायग्राम बना लिया और थोरोली चेक कर लिया तो इस फ्लो चार्ट्स को मेन प्रोग्राम में कन्वर्ट करना बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाता है, राइट। ये देखिए सिंपल जैसे एल्गोरिथम होता है तो एल्गोरिथम में हम डिफरेंट स्टेटमेंट्स लिखते हैं, तो उन्हीं स्टेटमेंट्स को अगर हम डायग्राम जैसे कि ये ग्राफिकल सिंबल्स में अगर लिख दें, ठीक है ना, कि फॉर्म में लिख दें तो वो फ्लो चार्ट बन जाता है। तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है एल्गोरिथम और फ्लो चार्ट में, ठीक है। तो इसके लिए जो जो ग्राफिकल सिंबल्स यूज़ होते हैं वो मैं एक बात बता देता हूँ आपको कि ओवल शेप यूज़ होती है आ, किसी भी फ्लो चार्ट में स्टार्ट और एंड को बताने के लिए, राइट। एरो यूज़ होती है डायरेक्शन को बताने के लिए कि जो हमारे स्टेटमेंट्स हैं या जो प्रोग्राम का फ्लो है वो किस तरीके से होगा। रेक्टेंगल यूज़ होता है जब हम कोई भी एक ऑपरेशन करते हैं तो उसको एक रेक्टेंगल में लिखते हैं, ठीक है ना। जैसे हमने मूव किया कोई भी डेटा रजिस्टर ए में या बी में, ठीक है, या हमने कोई भी मतलब कि ऑपरेशन किया तो वो हम रेक्टेंगल में लिखते हैं। डायमंड यूज़ होता है to indicate decision making operation, जैसे कि आपने सपोज कोई कंडीशन लगा दी कि अगर सब्ट्रैक्शन के बाद अगर रिजल्ट ज़ीरो है तो ये होना चाहिए, अगर ज़ीरो नहीं है तो ये होना चाहिए। तो वहाँ जहाँ पे डिसीजन मेकिंग की बात हो रही है, ठीक है ना, तो वहाँ पे हम डायमंड शेप ये ग्राफिकल ग्राफिक सिंबल यूज़ करते हैं, राइट। डबल साइडेड रेक्टेंगल ये यूज़ होता है सब रूटीन के लिए। सब रूटीन मतलब कि जहाँ पे हमें आ, किसी टास्क को एक से ज़्यादा बार परफॉर्म करना होता है तो उसको हम सब रूटीन कहते हैं, ठीक है ना। तो बार बार कोड नहीं लिखते तो उसको बताने के लिए हम ये डबल साइडेड रेक्टेंगल का यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है सर्कल विद अल्फ़ाबेट, ठीक है ना, ये यूज़ होता है कंटिन्यूएशन में। जैसे कि आपके पास ये डायग्राम आपने कुछ बनाया, ठीक है ना, इसके बाद इसको कंटिन्यू करना है आपको, तो यहाँ पे सपोज आपने ए लिख दिया, ए से आपने यहाँ से स्टार्ट कर दिया, तो मतलब कि ये वाला पार्ट इसके नीचे ही आएगा, ठीक है ना। अब स्पेस नहीं है इसकी वजह से आपने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक। अब वो फॉर एग्जाम्पल देखिए क्वेश्चन नंबर टू में हम क्या करेंगे, we need to draw flow chart to determine maximum of three numbers. तीन नंबर दिए गए हैं और उनमें से मैक्सिमम नंबर फाइंड करना है, तो इसके लिए हम फ्लो चार्ट कैसे बनाएंगे। सबसे पहले देखिए स्टार्ट लिख लिया हमने, ठीक है। इसके बाद हमने क्या किया, एक काउंटर इनिशियलाइज किया, ठीक है ना। हमने एक रजिस्टर ले लिया बी, उसमें वैल्यू सपोज स्टोर करा दी जीरो थ्री, ठीक है, और एक डेटा पॉइंटर ले लिया जो कि पॉइंट कर रहा है जहाँ पे हमने तीन नंबर स्टोर कराए हैं, ठीक है। तो पहला नंबर हमने उस डेटा पॉइंटर की हेल्प से सपोज रजिस्टर ए में ले लिया, first number in register A, ठीक है। फिर इसके बाद काउंटर की वैल्यू को हमने वन से डिक्रीज कर दिया और पॉइंटर की वैल्यू को वन से इंक्रीज कर दिया, ठीक। अब हम पॉइंटर की हेल्प से रजिस्टर ए के डेटा को जब कंपेयर कराएँगे, ठीक है, तो क्या होगा, तो उसमें पॉसिबिलिटी होगी क्या, या तो डेटा पॉइंटर जहाँ पे डेटा पॉइंटर पॉइंट कर रहा है वो नंबर क्या है, बड़ा है as compare to register A, ठीक है ना, या इसके रिवर्स होगी। तो अगर ये कंडीशन ट्रू है तो इस केस में आप क्या करोगे कि रजिस्टर ए में बड़ा वाला नंबर ले आओगे, replace A by data pointer number. मतलब आप ये लॉजिक लेके चल रहे हो कि हमेशा रजिस्टर ए में कंपैरिजन के बाद रजिस्टर ए में जो लार्जर नंबर होगा वो आप स्टोर करोगे, ठीक है ना। अगर ये ट्रू है तो, तो रिप्लेस करोगे, अगर ये ट्रू नहीं है तो आप क्या करोगे, सिंपल जो पॉइंटर है उसको अपडेट कर दोगे, ठीक है, ताकि वो नेक्स्ट नंबर को पॉइंट करे, ठीक है। और प्लस क्या हो, लूप बैक काउंटर टाइम्स, और फिर क्या करोगे कि जो काउंटर में आपने वैल्यू स्टोर की है उसको वन से डिक्रीज कर दोगे। क्यों? क्योंकि आपको क्या करना पड़ेगा, तीन नंबर है तो दो कंपैरिजन करने पड़ेंगे। दो कंपैरिजन के बाद जैसे ए बी, ए बी और सी तीन नंबर हैं, तो पहले ए और बी को कंपेयर किया, इसमें से जो बड़ा है उसको कंपेयर किया सी से, तो दो कंपैरिजन चाहिए। तो जितने कंपैरिजन होते रहेंगे उतनी बार क्या करोगे आप, काउंटर की वैल्यू को वन से डिक्रीज करते रहोगे और चेक करोगे वेदर it is zero और not. If it is zero then end the program, if it is not zero, तो देखिए यहाँ पे गलत दिया हुआ है ये, if it is not zero तो क्या करेंगे, ये वापस यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे इस तरीके से हम फ्लो चार्ट की हेल्प से मैक्सिमम नंबर फाइंड कर सकते हैं अमंग द थ्री नंबर्स, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद देखिए question number three, what do you mean by data transfer instruction. तो इसमें कई सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, जैसे डेटा ट्रांसफर है, फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसमें आपको फाइंड करना है, आ, लिखना है अरिथमेटिक ऑपरेशंस क्या होते हैं, लॉजिकल ऑपरेशंस क्या होते हैं, तो वो मैं अपने नोट्स से आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, राइट। अच्छा, ये इंस्ट्रक्शन सेट को कवर करने से पहले कुछ एक इंपॉर्टेंट बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पहले हम उसको, उनको देखते हैं, फिर बहुत डिटेल में अच्छे तरीके से हम समझते हैं कि इंस्ट्रक्शन सेट क्या है एट जीरो एट फाइव का, बहुत अच्छे समझेंगे, राइट। तो पहले देखिए ऑपकोड एंड ऑपरेंड क्या होते हैं, कोई कि किसी भी इंस्ट्रक्शन में जो असेंबली लैंग्वेज में यूज़ हो रहा है उसके दो पार्ट होते हैं, एक ऑपरेंड एक ऑपकोड, ठीक है ना। ऑपकोड क्या होता है, ऑपकोड वो बाइनरी कोड होता है जो बताता है Microprocessor को कि भाई कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, ठीक है ना। और ऑपरेंड क्या होता है, ऑपरेंड वो बाइनरी डेटा होता है कि जो बताता है नहीं जिस पे ऑपरेशन परफॉर्म किया जाता है, जैसे कि M V I A comma twenty five. उसके बाद ये वाला क्वेश्चन Quantum में नहीं दिया है कि एड्रेसिंग मोड क्या है, जबकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि eight zero eight five microprocessor के एड्रेसिंग मोड क्या होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इसको भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो एड्रेसिंग मोड बताता है कि भाई जो ऑपरेंड है उसकी लोकेशन क्या है Microprocessor को, ठीक है। So addressing mode is all about टेलिंग द या telling the location of the operand, ठीक है ना, एड्रेस बताना ऑपरेंड का। तो पाँच तरीके के operating mode, sorry addressing mode होते हैं। तो पहला क्या है, इमीडिएट एड्रेसिंग मोड। अब देखिए इसको समझने के लिए सबसे पहले हम देखिए कि एड्रेसिंग मोड क्या होता है। जैसे मैंने आपको बोल दिया सपोज ये टॉपिक है, जैसे Microprocessor का आर्किटेक्चर है 8085 का, कि ये आपको तैयार करना है, तो जो उस पर काम करना है, जो टॉपिक तैयार करना है, वो मैंने अगर आपको बोल दिया डायरेक्टली तो ये क्या हो गया, एक इमीडिएट एड्रेसिंग मोड, ठीक है। या दूसरा तरीका क्या है, मैं आपको बोल सकता हूँ कि वही जो Microprocessor का आर्किटेक्चर है वो टॉपिक आपको एक बुक से पढ़ना है, वो लाइब्रेरी में है, ठीक है। तो लाइब्रेरी के लिए आपको जाना पड़ेगा और मैंने लोकेशन बता दिया कि पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर जगह पे आपको ये बुक मिल जाएगी, वहाँ से आपको ये पढ़ना है, ठीक है। या दूसरा तरीका ये भी हो सकता है, ये हो गया एक तरीके से डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड, ठीक है ना। और दूसरा तरीका क्या होगा, मैं बोल दूँ आपको कि भाई आपको उस फलाने रमेश से पूछना है कि लाइब्रेरी में किस जगह पे बुक है, ठीक है ना, तब वहाँ से वो टॉपिक तैयार करना है। तो जो ऑपरेंड की लोकेशन है वो लाइब्रेरी में है, ठीक है ना, लेकिन जो उसका एड्रेस है मैंने डायरेक्टली नहीं बताया, वो इनडायरेक्टली किसके पास है, वो वो है रमेश के पास, तो उसकी हेल्प से आप पता कर सकते हो। तो ये हो गया इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड, ठीक है। या डायरेक्टली मैं बोल दूं कि भाई ये टॉपिक है वो आपको रजिस्टर, अपने रजिस्टर से पढ़ना है, मतलब क्लास नोट से पढ़ना है, तो वो रजिस्टर एड्रेसिंग मोड हो गया, ठीक। तो उसी तरीके से देखिए जब जो डेटा है जिस पे काम करना है ऑपरेंड, वो इंस्ट्रक्शन में ही स्पेसिफाइड होता है, तो बोलते हैं immediate addressing mode. So in this mode the operand is specified in the instruction itself. तो 25 जो है वो रजिस्टर ए में जाके स्टोर हो जाए, स्टोर हो जाएगा, ठीक है। A D I twenty five register A के साथ में 25 ही ऐड होगा, तो डेटा इंस्ट्रक्शन में ही दिया हुआ है जो ऐड होना है। नेक्स्ट क्या है, direct addressing mode. In this mode memory location of the operand is given in the instruction directly. तो यहाँ पे इस केस में जो ऑपरेंड होगा वो मेमोरी में होगा। तो मेमोरी में जब ऑपरेंड होता है तो दो केस होते हैं, या तो डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड होगा या इनडायरेक्ट। तो डायरेक्ट में जो एड्रेस होगा मेमोरी रजिस्टर का वो डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन में दिया है, जैसे यहाँ पे दिया है, यहाँ पे दिया है S T five thousand, L H L D two thousand. Indirect addressing mode में क्या होगा कि जैसे एड एम दे दिया, एड एम में जो ऑपरेंड है वो मेमोरी में है, लेकिन मेमोरी का एड्रेस भी यहाँ डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन में नहीं दिया है, वो कहाँ दिया है, एच एल रजिस्टर पेयर में। So in this mode the the memory location of the operand is indirectly specified by the register pair, ठीक है। नेक्स्ट है रजिस्टर एड्रेसिंग मोड। तो यहाँ पे क्या होगा, जो ऑपरेंड होगा वो कहाँ पे होगा, one of the available six registers of eight zero eight five. जैसे आपने ऐड बी दे दिया तो बी रजिस्टर का डेटा ए के साथ ऐड होगा, मूव ए कॉमा बी तो बी का डेटा ए में कॉपी हो जाएगा, ठीक। लास्ट है इंप्लाइड, लास्ट एड्रेसिंग मोड को बोलते हैं इंप्लाइड, बोल दीजिए आप ये से, चाहे इनहेरेंट या इंप्लाइड एड्रेसिंग मोड। तो इसमें क्या होगा कि जो ऑपरेंड होगा it is specified by opcode itself. जैसे एच एल टी हो गया, एस टी सी हो गया, C M S C M मतलब complement the accumulator content, S T C मतलब सेट द कैरी फ्लैग, तो कैरी फ्लैग सी वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, एच एल टी मतलब एंड ऑफ द प्रोग्राम. तो यहाँ पे एज सच हमें कोई ऑपरेंड किसी मेमोरी से या किसी रजिस्टर से लेके नहीं आना, it is specified by the opcode itself, right.
अब आते हैं instruction set of 8085। So we can divide all the instructions of 8085 in five major groups. पहला हो गया डेटा ट्रांसफर, दूसरा अरिथमेटिक, तीसरा लॉजिकल, चौथा branch control and the fifth one is stack and machine control. तो पहला डिस्कस करने से पहले हम कुछ एक सिंबल्स देख लेते हैं, राइट। देखिए हमारे पास कुछ एक नोटेशंस होते हैं, जैसे <clears throat> जैसे हो गया आर। आर का मतलब क्या होता है कि आर डिनोट करता है किसी एक रजिस्टर को, जैसे रजिस्टर ए हो गया, बी हो गया, C D E E H L, ये सब रजिस्टर्स होते हैं 8085 Microprocessor के 8 बिट के, राइट। तो अगर हमने आर कहीं लिखा है तो आर को हम रिप्लेस कर सकते हैं इनमें से किसी एक लेटर के साथ में। इसी तरीके से आर एस डिनोट क्या करता है source register, R D denote करता है डेस्टिनेशन रजिस्टर, एम डिनोट करता है मेमोरी पॉइंटर, ठीक है ना, ये एक मेमोरी रजिस्टर होता है, मेमोरी में जो रजिस्टर्स होते हैं, ठीक है ना, उसी में से एक रजिस्टर होता है जिसका एड्रेस कहाँ पे होता है, एच एल रजिस्टर पेयर में, ठीक है। ए डी डी आर का मतलब होता है 16 बिट एड्रेस और आर पी का मतलब होता है रजिस्टर पेयर। इसमें आर पी की जगह हम बी लिख सकते हैं, बी का मतलब B C register pair, D लिख सकते हैं, डी का मतलब D E register pair, H लिख सकते हैं एच एल रजिस्टर पेयर, ठीक है। अब जो डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस हैं, these instructions are used to transfer the data from memory to microprocessor, ठीक है ना, microprocessor to memory and one register to another within microprocessor. तो जितने भी डेटा को ट्रांसफर करना है Microprocessor से मेमोरी या within microprocessor from one register to another register, तो वो सारे जो कमांड्स होते हैं वो सब किसके अंदर अंडर आते हैं, डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन सेट। तो वन बाई वन इनको कवर करते हैं, ठीक। तो देखिए पहला इंस्ट्रक्शन क्या है, M V I R. R का मतलब मैंने बता दिया यहाँ पे B C D E H L या ए हो सकता है। तो इस इंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है कि भाई जो 8 बिट का रजिस्टर जो सॉरी डेटा दिया हुआ है वो रजिस्टर आर में जाके कॉपी हो जाए। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा भी है, ठीक है। इसी तरीके से जब आपको 8 बिट के डेटा को मेमोरी में स्टोर करना हो, ठीक है ना, कॉपी करना हो, तो उसके लिए कमांड क्या है, M V I M. R की जगह क्या आ गया, एम। एम को आप मान सकते हैं एक मेमोरी रजिस्टर जो कि 8 बिट साइज का ही होता है और इसका address H L register pair में होता है, राइट। तो ये तो हो गया कि इमीडिएट आई जहाँ पे लिखा है वो मतलब इमीडिएट एड्रेसिंग मोड की बात कर रहे हैं। तो इस केस में जो 8 बिट डेटा होगा वो Microprocessor के किसी रजिस्टर में या मेमोरी में किसी एक लोकेशन पे जाके स्टोर हो जाएगा, राइट। इन दो कमांड की हेल्प से यहाँ पे मैंने लिखा भी है, ठीक। अब इसके बाद सपोज आपको Microprocessor के अंदर जो रजिस्टर्स हैं उनमें से किसी एक रजिस्टर से दूसरे रजिस्टर में डेटा कॉपी करना हो तो उसके लिए आप कमांड क्या दोगे, move R D comma R S. जैसे आपने लिख दिया मूव ए कॉमा बी, तो बी क्या है, सोर्स रजिस्टर हो जाएगा, तो बी का डेटा कॉपी हो जाएगा ए रजिस्टर में। तो मैंने यहाँ पे लिखा भी है आर एस से आर डी रजिस्टर में डेटा कॉपी हो जाएगा।
इसी तरीके से अगर मेमोरी से आपको डेटा कॉपी करना है किसी एक रजिस्टर में, तो यहाँ अगर आपने लिख दिया यहाँ पे R D comma M, M मतलब सिंपल, जैसे आपको मैंने यहाँ पे बताया है B C D E H L register eight bit के, तो आप मान लीजिए एम भी एक एट बिट का रजिस्टर है, लेकिन ये रजिस्टर किसका है, ये मेमोरी का रजिस्टर है, ठीक है ना। और वो कैसा रजिस्टर है, वो रजिस्टर ऐसा है जिसकी लोकेशन कहाँ पे है, एच एल रजिस्टर पेयर में स्टोर है, right. So H L register pair का जो डेटा होगा that will be treated as the address of the memory register. तो यहाँ से मेमोरी रजिस्टर से डेटा कॉपी हो जाएगा आर डी में, ठीक है ना। और move M comma R S का मतलब कि आर एस रजिस्टर का डेटा कॉपी हो जाएगा, एम मतलब कि मेमोरी लोकेशन में, राइट। तो ये तो हो गए डेटा को मूव करने की, एट बिट डेटा के साथ में आप डेटा को मूव करो, राइट, डेटा ट्रांसफर। नेक्स्ट क्या है, अगर आपको सिक्सटीन बिट का डेटा इमीडिएट एड्रेसिंग की हेल्प से आपको रजिस्टर पेयर में मूव करना, तो उसके लिए एम वी आई की जगह हम यहाँ पे यूज़ करेंगे L X I. L X I मतलब कि लोड, एक्स मतलब register pair, R P register pair with immediate addressing mode, ठीक। तो यहाँ जो सिक्सटीन बिट का डेटा होगा वो आर पी रजिस्टर में चला जाएगा, रजिस्टर पेयर में चला जाएगा, राइट। अब देखिए जो रजिस्टर ए है उसको हम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड से भी लोड कर सकते हैं। कैसे? जैसे L D A, L D A मतलब कि load the accumulator, register A में डेटा आएगा कितने बिट का, एट बिट का, क्योंकि इसका साइज ही एट बिट का होता है, राइट। अब वो डेटा कहाँ से आएगा, वो डेटा आएगा मेमोरी से। मेमोरी में तो बहुत सारे एड्रेसेस हैं, किस एड्रेस से, जो एड्रेस यहाँ इस इंस्ट्रक्शन में मेंशन है वहाँ से। तो मैंने ये लिखा हुआ है इस तरीके से, राइट। एस टी ए का जस्ट रिवर्स हो जाता है, वही सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे क्या होगा, रजिस्टर ए का डेटा कॉपी हो जाएगा मेमोरी में उस लोकेशन पे जो लोकेशन यहाँ पे दी हुई है, राइट। इसके बाद ये तो हो गया डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। अब वो इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड का मतलब क्या है कि L D A X R P मतलब कि लोड द एक्यूमुलेटर अगेन, ठीक है ना, with the help of R P register pair. तो आर पी रजिस्टर पेयर का डेटा नहीं जाएगा ये में, आर पी रजिस्टर जो होगा, जो यहाँ पे बी सी डी ई या एच एल रजिस्टर पेयर होगा, उसका जो डेटा होगा that will be treated as the address, ठीक है ना। इनडायरेक्टली हम एड्रेस बता रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ से डेटा आ जाएगा किसमें, एक्यूमुलेटर में। सो आर पी रजिस्टर का डेटा नहीं, आर पी रजिस्टर जिस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, जिस मेमोरी रजिस्टर को पॉइंट कर रहा है, उसका डेटा रजिस्टर ए में आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से एस टी ए जस्ट इसका रिवर्स, ए का डेटा मेमोरी में चला जाएगा किस लोकेशन पे, जो लोकेशन बताएगा आर पी रजिस्टर, जो भी यहाँ मेंशन होगा रजिस्टर पेयर, ठीक है। एल एच एल डी और एस एच एल डी क्या है, ये सिक्सटीन बिट डेटा को लोड करने के एडवांस इंस्ट्रक्शंस हैं। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो सिक्सटीन बिट का एड्रेस होगा, ठीक है ना, वहाँ से डेटा एच एल में आएगा। कैसे कि जो ये यहाँ पे एड्रेस होगा सिक्सटीन बिट का, उस रजिस्टर, उस मेमोरी लोकेशन पे जो मेमोरी रजिस्टर है वहाँ से डेटा पहले लोड होगा एल में, ठीक है ना, और उससे जो नेक्स्ट एड्रेस मिलेगा, जैसे फाइव थाउजेंड लिखा हुआ है तो फाइव थाउजेंड से डेटा आएगा एल में, और फाइव थाउजेंड वन लोकेशन पे जो एट बिट का डेटा होगा वो कॉपी हो जाएगा एच में, ठीक है ना। और इसका जस्ट रिवर्स ऑपरेशन जब स्टोर करने की बात होगी तो यहाँ पे S H L D use कर देंगे। तो उसी तरीके से जो एड्रेस दिया गया है वहाँ पे क्या होगा, एल रजिस्टर का डेटा स्टोर होगा और उससे नेक्स्ट लोकेशन पे एच रजिस्टर का डेटा कॉपी हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद dead R P, dead R P ये डेटा ट्रांसफर नहीं है, ये बेसिकली क्या है, सिक्सटीन बिट अरिथमेटिक ऑपरेशन जिसमें एच एल रजिस्टर पेयर का सिक्सटीन बिट का डेटा ऐड हो जाता है जो रजिस्टर पेयर यहाँ पे हमने मेंशन किया है, और रिजल्ट जाके स्टोर हो जाता है एच एल रजिस्टर पेयर में। एक्स सी एच जी का मतलब क्या है कि एच एल रजिस्टर पेयर का डेटा एक्सचेंज हो जाए डी ई के साथ में, ई का डेटा एक्सचेंज हो जाता है एल के साथ में, और डी का डेटा एक्सचेंज हो जाता है एच के साथ में। तो ये सब डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस हो गए, ठीक है ना। मैंने आपको बता दिया, बस लिखना कैसे है, जो मैंने बताया वही आपको लिखना है, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल इसके लिए मैं एक बता दे रहा हूँ आपको एक पर्टिकुलर कमांड, ठीक है ना, जैसे M V R comma data eight bit. तो इसमें क्या लिखोगे, in this instruction the eight bit data जो यहाँ पे दिया हुआ है इंस्ट्रक्शन में, जैसे एग्जाम्पल में M V I B, R की जगह क्या लिख दिया आपने बी, यहाँ पे सी भी आ सकता है, ठीक है, और डेटा एट बिट की जगह आपने लिख दिया फोर्टी एच या ट्वेंटी वन एच, ठीक है। तो in this instruction the eight bit data suppose twenty one, ठीक है ना, in this command will be transferred और will be copied in the specified register R, B में चला जाएगा। तो ट्वेंटी वन जो है कॉपी हो जाएगा बी में। तो बी में कुछ भी डेटा रहा हो, after the execution of this instruction register B की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी वन, ठीक है ना, और its size is two byte. Two byte कैसे लिखा आपने, देखिए मैं इसके लिए भी मेथड बता दे रहा हूँ कि जब आपके पास केवल और केवल अल्फ़ाबेट्स हों, ठीक है ना, अल्फ़ाबेट्स मतलब कि जैसे, हम्म, जैसे यहाँ पे लिखा है एक्स सी एच जी, ठीक है ना, तो ये क्या होगा, एक बाइट का डेटा होगा, ठीक है। अब इसके साथ में अल्फ़ाबेट्स के साथ में अगर एट बिट डेटा लिखा हुआ जैसे ये वाला, ये हो जाएगा टू बाइट, वन बाइट का ऑप कोड ये और वन बाइट का ये डेटा ये, ठीक है। और जैसे देखिए यहाँ पे move R D comma R S लिखा तो ये वन बाइट का हो जाएगा, यहाँ पे कोई डेटा नहीं दिया है एक्स्ट्रा, ठीक है ना, ये वन बाइट, ये वन बाइट, ये वन बाइट, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, ये थ्री बाइट का हो जाएगा, क्योंकि वन बाइट का ये ऑप कोड और टू बाइट का सिक्सटीन बिट का डेटा यहाँ दिया हुआ है। तो तीन ही ऑप्शन होते हैं, या तो वन बाइट, या तो टू बाइट, या तो थ्री बाइट। ये थ्री बाइट का होगा, और जहाँ ए डी डी आर लिखा है वहाँ भी क्या है, सिक्सटीन बिट डेटा आएगा, ये भी सिक्सटीन बिट डेटा आएगा, तो मतलब कि ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बाइट, थ्री बाइट का डेटा, ठीक। तो इस तरीके से आप यहाँ पे एग्जाम्पल की हेल्प से ऐसा लिख सकते हो, राइट। तो ये सब हमने कवर कर लिए, ये सारे इंस्ट्रक्शंस। अब इसके बाद बात आती है अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शन सेट की। तो अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शन सेट में जितने भी अरिथमेटिक ऑपरेशंस होते हैं, जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट, तो वो सभी क्या आते हैं, अरिथमेटिक लॉजिकल इंस्ट्रक्शंस, नहीं ये अरिथमेटिक में आएंगे, राइट। तो अरिथमेटिक में क्या होगा, जैसे रजिस्टर ए, पहले एक बात समझिए कि अरिथमेटिक में ए एल यू यूज़ होगा, और ए एल यू का आपको पता है कि एक जो इनपुट होता है हमेशा एक्यूमुलेटर से कनेक्टेड होता है, तो हमेशा एक ऑपरेंड तो रजिस्टर ए में होगा ही होगा। अब दूसरा ऑपरेंड हो सकता है रजिस्टर किसी एक मेमोरी रजिस्टर में हो डेटा, दूसरा ऑपरेंड, या किसी एट बिट रजिस्टर में हो Microprocessor के, या इमीडिएट बेसिस पे आपने कोई डेटा प्रोवाइड किया कि भाई ये ट्वेंटी फाइव एच है, इसको आपको ऐड कराना है, तो ये तीन पॉसिबिलिटी बनती हैं। तो इन तीन पॉसिबिलिटी की हेल्प से हम केवल तीन तरीके के इंस्ट्रक्शन लिख सकते हैं। क्या? A D D R. A D D R का मतलब क्या है कि रजिस्टर ए के डेटा को आप ऐड कर दो रजिस्टर आर के साथ में। रजिस्टर आर यहाँ पे B C D E H या एल में से कुछ भी एक लेटर हो सकता है, तो वो रजिस्टर का डेटा क्या होगा, रजिस्टर ए के साथ में ऐड हो जाएगा और हमेशा अरिथमेटिक या लॉजिकल ऑपरेशन का जो रिजल्ट है वो एक्यूमुलेटर में ही सेव होता है, तो ए में जाके सेव हो जाएगा, ठीक है। ऐड एम में क्या होगा, अब यहाँ पे मेमोरी रजिस्टर आ गया, तो एच एल रजिस्टर पेयर जहाँ पे पॉइंट कर रहा है मेमोरी में, उस एड्रेस से पे जो डेटा है वन बाइट का, वो डेटा ऐड हो जाएगा रजिस्टर ए के साथ में और रिजल्ट स्टोर हो जाएगा रजिस्टर ए में ही, ठीक है ना। तो रजिस्टर ए का डेटा अपडेट हो जाएगा after the execution of this instruction. A D I मतलब क्या है, add immediately this eight bit data, तो A will be added with the eight bit data और result will be stored in register A, ठीक है। तो ये हो गया एडिशन। इसी तरीके से तीन कमांड और होंगे एडिशन के, जिसमें हम कैरी फ्लैग के साथ में ऐड करेंगे, तो वहाँ पे सी लेटर को हम इसके साथ में ऐड करेंगे। कैसे देखिए, ए डी डी आर की जगह क्या आ जाएगा, देखिए A D C, A D C R, operation वही है, बस यहाँ पे एक्स्ट्रा कैरी फ्लैग आ गया है। Next command A D C, पहले क्या था ए डी डी एम, अब क्या हो गया ए डी सी एम, तो यहाँ पे कैरी फ्लैग को हमने और ऐड कर दिया। फिर यहाँ पे लिखेंगे, पहले यहाँ पे क्या था ए डी आई, अब यहाँ पे लिख दिया ए सी आई, तो यहाँ पे कैरी फ्लैग भी इंक्लूड हो जाता है, राइट, तो इस तरीके से। और 16 बिट के एडिशन के लिए मैं बता चुका हूँ डेड आर पी यूज़ करते हैं, जिसमें कि एक जो 16 बिट का डेटा है वो एच एल में होना ही चाहिए, ठीक है ना। दूसरा हम यहाँ पे बता देंगे कि भाई दूसरा 16 बिट का डेटा इस रजिस्टर पेयर में है, दोनों ऐड हो जाएंगे, after the execution H L का डेटा अपडेट हो जाएगा, राइट। जो भी रिजल्ट होगा वो एच एल में जाके स्टोर हो जाएगा, ठीक। तो ये एडिशन से रिलेटेड जितने कमांड्स हो सकते हैं वो बता दिए। अब सब्ट्रैक्शन के, सब्ट्रैक्शन में भी ये तीन ऑप्शन रहेंगे। S U B A D D की जगह क्या आ गया, एस यू बी सब्ट्रैक्शन के लिए, right. S U B R में ए माइनस आर हो जाएगा, register A data will be subtracted from this specified register. उसी तरीके से यहाँ पे एम, ठीक है ना, और एट बिट डेटा, तो वही सेम प्रोसीजर है, बस ए डी डी की जगह यहाँ पे एस यू बी आ गया सब्ट्रैक्शन के लिए, ठीक है ना। और आई का मतलब क्या होता है, इमीडिएट एड्रेसिंग मोड पे वही आपको जो एट बिट का डेटा है वो नेक्स्ट मेमोरी लोकेशन पे मिल जाएगा, मतलब कि इंस्ट्रक्शन में ही एट बिट का डेटा स्पेसिफाइड है, राइट। ये हो गया सब्ट्रैक्शन। अब जैसे वहाँ पे ऐड विद कैरी हुआ था, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन विद बोरो के लिए भी क्या करेंगे, ये यहाँ पे जो एस यू बी लिखा उसकी जगह क्या आ जाएगा, S B B. S B B का मतलब कि subtraction along with borrow flag, तो यहाँ पे A minus R minus borrow flag हो जाएगा बी, ठीक। तो इसी तरीके से यहाँ पे A minus M minus B हो जाएगा, और यहाँ पे एस बी आई का मतलब कि subtraction along with borrow flag with immediate addressing mode, तो ए माइनस जो एट बिट का डेटा है वो माइनस बोरो फ्लैग, ठीक है ना, बी मतलब बोरो फ्लैग, तो ये सब्ट्रैक्शन हो गया। इसके बाद अगर इसमें कुछ लिखना होगा तो आप क्या लिखेंगे, देखिए जैसे एस यू पी आर, इसमें क्या लिखोगे, in this instruction the content of the accumulator will be subtracted from the register R content, ठीक है ना, its size is one byte, ठीक।
बस इतना ही आपको लिखना है, बाकी चीज़ें नहीं, ठीक। इसके बाद इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस। तो इंक्रीमेंट करने के लिए जब आपको किसी भी रजिस्टर में, किसी एक एट बिट रजिस्टर में इंक्रीज करना हो तो लिखेंगे आई एन आर और फिर उस रजिस्टर का नाम। अगर रजिस्टर पेयर में इंक्रीज करना है तो आई एन एक्स होता है, ठीक है ना। एक्स का मतलब ही क्या होता है, रजिस्टर पेयर की बात कर रहे हैं। यहाँ पे बी लिख दिया, जैसे आई एन आर बी लिखा, उसी तरीके से आई एन एक्स बी भी लिखोगे तो बी मतलब एट बिट का रजिस्टर, यहाँ पे एक्स लग गया मतलब कि बी की बात नहीं कर रहे हैं हम, बी सी रजिस्टर पेयर की बात कर रहे हैं, राइट। तो B C register pair data will be increase by one. इसी तरीके से जब आपको मेमोरी में किसी एट बिट डेटा को इंक्रीज करना हो तो आई एन आर एम, जहाँ आर लिखा वहाँ पे एम हो जाएगा, तो जो मेमोरी में डेटा स्टोर है that will be increased by one, ठीक है ना। उसी तरीके से डिक्रीज करने के लिए D C R R, D C R, D C R नहीं होगा यहाँ पे, डी सी एक्स होगा, D C X, D C X R P, तो आर पी माइनस वन हो जाएगा, और डी सी आर एम मतलब कि मेमोरी रजिस्टर की बात कर रहे हैं, उसका डेटा वन से डिक्रीज हो जाएगा, राइट। तो ये हो गया डिक्रीमेंट रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस, राइट। अब देखिए इसके बाद आते हैं लॉजिकल इंस्ट्रक्शन सेट। तो लॉजिकल इंस्ट्रक्शन सेट में भी पहले देखते होते क्या है ये। These instructions are use to perform various logical operations, जैसे एंड ऑपरेशन करना है, और operation, XOR operation, compare, rotational operation, तो वो सब क्या है, लॉजिकल इंस्ट्रक्शन सेट के अंदर आते हैं। अब इसमें जैसे एंड करना है आपको, ठीक है ना, तो एंड के लिए तीन अलग अलग कमांड होते हैं। तीन अलग अलग कमांड क्यों? क्योंकि देखो एंड तो हमेशा ए के साथ होगा, तो यहाँ पे देखिए ए जो है वो कॉमन है, ठीक। अब इसमें जो एंड ऑपरेशन होगा वो या तो रजिस्टर के साथ में होगा, एट बिट रजिस्टर के साथ में, तो आई एन ए, ए लिख दिया, एंड विद ए, ठीक है ना, एंड विद ए एंड क्या आ जाएगा, रजिस्टर आर। दूसरा क्या हो जाएगा, and operation between register A and memory register, ठीक है ना, मेमोरी रजिस्टर। और तीसरा क्या हो जाएगा, एट बिट डेटा के साथ आई, मतलब इमीडिएट एड्रेसिंग मोड की हम बात कर रहे हैं, डेटा जो है एट बिट का वो डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन में दिया गया है। तो इसी तरीके से जैसे आपने एंड किया उसी तरीके से और हो जाता है, तो ए एन की जगह क्या आ जाएगा, O R, O R A R, O R A M, तो यहाँ पे एंड की जगह और आ जाएगा बस, ठीक, ठीक है ना। और अगर एक्सॉर करना है तो ओ आर की जगह क्या आ जाएगा, एक्स आर, तो एक्सॉर ऑपरेशन हो जाएगा रजिस्टर ए और आर के बीच में, ए और एम के बीच में, और ए और एट बिट डेटा के बीच में। तो ये तीन बेसिक लॉजिकल ऑपरेशंस हो गए। इसके बाद लॉजिकल इंस्ट्रक्शन सेट में नेक्स्ट आता है कंपैरिजन के लिए। कंपैरिजन के लिए भी तीन ही फॉर्मेट होते हैं, जैसे सी एम पी आर, तो रजिस्टर ए का डेटा कंपेयर हो जाता है रजिस्टर आर के साथ में। नेक्स्ट है सी एम पी एम, तो ए कंपेयर हो जाता है मेमोरी रजिस्टर के साथ में, मतलब कि डेटा, अगेन मैं बता रहा हूँ डेटा क्या है मेमोरी में, जैसे ये आपके पास मेमोरी है, ठीक है। तो यहाँ पे अलग अलग लोकेशंस होंगी, zero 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 H से लेके F F F F H तक, ठीक है। तो सपोज एच एल की वैल्यू फाइव थाउजेंड, तो फाइव थाउजेंड लोकेशन पे जो एट बिट का डेटा है, ठीक है ना, हम इस डेटा की बात कर रहे हैं, ये एट बिट का डेटा होगा, उसको हम कंपेयर करा रहे हैं रजिस्टर ए के साथ में, राइट। इसी तरीके से C P I, C P I मतलब कंपेयर इमीडिएटली, तो यहाँ पे रजिस्टर ए का डेटा कंपेयर हो जाएगा एट बिट डेटा के साथ में, ठीक। अब इसमें जो कंपेरिजन का रिजल्ट आता है वो कैरी फ्लैग और जीरो फ्लैग के फॉर्म में होता है। वो कैसे होता है उसको एग्जाम्पल के थ्रू हम समझेंगे, राइट। अभी इसके अलावा C M A complement the accumulator, C M C complement the carry flag, ठीक है ना, एस टी सी मतलब सेट द कैरी फ्लैग। तो ये हो गए आपके पास लॉजिकल इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जितने भी इंस्ट्रक्शंस हो सकते हैं वो सभी, ठीक। अब मैं कंपैरिजन की बात कर रहा था, तो कंपैरिजन में सब कुछ सी एम पी आर की बात करते हैं। तो इसमें रजिस्टर ए का डेटा कंपेयर होगा रजिस्टर आर के डेटा के साथ में, और जो रिजल्ट होगा वो रिफ्लेक्ट होगा in the form of carry and zero flag, ठीक है। तो वो कैसे होता है कि देखिए तीन कंडीशन होंगी, या तो ए ग्रेटर देन आर होगा रजिस्टर आर का डेटा, ठीक है ना, या तो रजिस्टर ए का डेटा लेस होगा रजिस्टर आर के डेटा के साथ में, या दोनों डेटा इक्वल होंगे। तो ये बेसिकली इंटरनली Microprocessor क्या करता है, ए माइनस आर करता है, ठीक है। तो जब ए माइनस आर करेगा और अगर कंडीशन क्या है ए ग्रेटर देन आर, तो इस केस में कोई भी बोरो जनरेट नहीं होगी, तो सी वाई फ्लैग जीरो और नॉन जीरो रिजल्ट होगा, ठीक है ना, तो zero. A less than R है तो भाई बोरो जनरेट हो जाएगी, आप ए माइनस आर कर रहे हैं तो, तो कैरी फ्लैग वन हो जाता है और जीरो फ्लैग क्या रहेगा इसमें, जीरो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो अलग अलग नंबर हैं, ठीक है ना, इसलिए जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो नॉन जीरो रिजल्ट रहेगा। लेकिन अगर दोनों इक्वल हो गए तो जीरो रिजल्ट की वजह से वन और कैरी फ्लैग की वैल्यू जीरो, ठीक। तो इस तरीके से क्या कंपैरिजन ऑपरेशन होता है। अब देखिए कंपैरिजन के बाद में ये सारे इंस्ट्रक्शंस मैंने आपको बता दिए। सी एम ए मतलब कि रजिस्टर ए का कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, सी एम सी मतलब कैरी फ्लैग का कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। यहाँ पे कैरी फ्लैग में अगर जीरो स्टोर है तो वन हो जाएगा, और वन स्टोर था तो आफ्टर द एग्जीक्यूशन जीरो हो जाएगा। Set the carry flag irrespective to the previous value, carry flag की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन, एस टी सी। अब देखते हैं, देखते हैं रोटेशन से रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस। तो रोटेशन से रिलेटेड हमारे पास चार इंस्ट्रक्शंस होते हैं, R A R, R A L, R R C and R L C. R A R का मतलब क्या है, रोटेट द एक्यूमुलेटर राइट, ठीक है ना, थ्रू द कैरी फ्लैग, ठीक। जहाँ पे सी नहीं लगा है वहाँ पे रोटेशन थ्रू कैरी फ्लैग होगा। जैसे एक्यूमुलेटर ये है, एट बिट का डेटा है, ये कैरी फ्लैग है, तो ये जो रोटेशन होगा वन बिट से राइट साइड में शिफ्ट होंगे, तो यहाँ पे कैरी फ्लैग भी इस रोटेशन में पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है, कैरी फ्लैग की बिट भी। आर एल का मतलब कि जस्ट डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, ठीक है ना, ए और सी लिखा हुआ, बस देखिए डायरेक्शन चेंज होगी, इन दोनों का कंपेरिजन करें तो, ठीक है। थर्ड क्या है, आर आर सी, इसमें क्या होगा, रोटेशन होगा लेकिन कैरी फ्लैग पार्टिसिपेट नहीं करेगी, तो इसलिए लिखा है rotate accumulator right without the carry flag, ठीक। और फोर्थ है रोटेट द एक्यूमुलेटर लेफ्ट, ठीक है ना, विदाउट द कैरी फ्लैग, मतलब कि एक्यूमुलेटर का डेटा ही क्या होगा कि लेफ्ट में रोटेट हो जाएगा वन बिट से, ठीक। बट इसकी जो बाहर जो बिट निकल के आएगी वो कैरी फ्लैग को चेंज करेगी, but carry flag will not participate in the rotation, ठीक है ना। जैसे म्यूजिकल चेयर होता है उसी तरीके से ये है, बस इसमें लेकिन वन बिट का ही चेंज होगा, वन बिट से ही डेटा रोटेट हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देखिए आर ए आर को एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पे एक्यूमुलेटर का डेटा दिया हुआ है eight bit, B naught, B one, B two, B three up to B seven, carry flag की वैल्यू है सी वाई। जब आपने आर ए आर कमांड दे दी तो क्या होगा, it will rotate the accumulator right by one bit through the carry flag, ठीक है ना। तो ये जो बिट है बी सेवन ये यहाँ पे आ जाएगी, ये यहाँ आ जाएगी, ये यहाँ आ जाएगी, ये बी नॉट कहाँ चली जाएगी, कैरी फ्लैग के पास में, जैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कैरी फ्लैग में क्या आ गई, ये बी नॉट आ गई, बी वन क्या आ गई बी नॉट की पोजीशन पे, ठीक है ना, बी टू कहाँ आ गई बी वन की पोजीशन पे, और यहाँ पे लास्ट जो जगह खाली रहेगी वहाँ पे कैरी फ्लैग आ जाएगी, ठीक। अच्छा, अब हम वापस से Quantum पे आ जाएँ तो देखिए हमने क्या क्या कवर कर लिया अब तक। What do mean by data transfer instructions, ये हमने कवर कर लिए अच्छे से, राइट, ये सारे कमांड्स हमने कवर कर लिए, मतलब सबका मीनिंग हमें पता है, ठीक है। फिर इसके बाद next question is 2.4, what are the various instructions use in the arithmetic operation, ये हमने uh, सब कवर कर लिया इसमें जितने भी इंस्ट्रक्शंस हैं, राइट। 2.4 कवर हो गया। 2.5 क्या है, लॉजिकल ऑपरेशंस क्या होते हैं, N A N A A N I, ये सब हम कवर कर चुके हैं, राइट। तो ये भी हम कवर कर चुके हैं। 2.6 what do you mean by branch instructions, ये हमने कवर नहीं किया, तो देखिए ये देख लेते हैं क्या है। ब्रांच इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं कि जब हमें जो सीक्वेंस ऑफ एग्जीक्यूशन है उसको हमें चेंज करना होता है, ठीक है ना। Whenever we want to change या alter the sequence of the program execution इधर कंडीशनली और अनकंडीशनली, तब हम जंप कमांड हम यूज़ करते हैं जनरली। तो इसमें क्या होता है कि ये पहली बात थ्री बाइट का कमांड होता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए हम क्या लिखते हैं जंप जे एम पी जंप और सिक्सटीन बिट एड्रेस। अब ये दो तरीके के होते हैं, कंडीशनली जंप और अनकंडीशनल जंप। तो ये जो दिया हो गया है यहाँ पे जे एम पी, ये अनकंडीशनल जंप है, मतलब कि जब Microprocessor इस कमांड को एग्जीक्यूट करेगा तो Microprocessor इस एड्रेस पे प्रोग्राम कंट्रोल को ट्रांसफ़र कर देगा। अब कंडीशनल जंप क्या है, कंडीशनल जंप होते हैं जब हम फ्लैग रजिस्टर में जो बिट्स होती हैं उनके बेसिस पे, उनकी कंडीशन के बेसिस पे हम जंप इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। जैसे, जैसे हो गया जेसी, जेसी का मतलब होता है जंप इफ कैरी, ठीक है ना। जे एन सी का मतलब क्या होता है, जंप इफ नो कैरी। तो जब कैरी फ्लैग वन होता है तब ये ट्रू कंडीशन होगी जेसी के लिए, तब Microprocessor उस एड्रेस पे जंप करेगा, अदरवाइज वो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करेगा। तो ट्रू और फॉल्स वाली चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। अब इसके बाद जे पी का मतलब क्या होता है, जंप इफ पॉजिटिव. पॉजिटिव मतलब कि ये साइन फ्लैग चेक करता है। आपको पता है अगर साइन बिट अगर जीरो है तो रिजल्ट क्या है, पॉजिटिव, ठीक है। जे एम का मतलब जंप इफ माइनस, तो जे एम लिखा होगा और सिक्सटीन बिट का एड्रेस लिखा होगा। तो अगर कंडीशन ये है कि साइन फ्लैग की वैल्यू वन है तो, तो उस एड्रेस पे जंप कर जाएगा Microprocessor का कंट्रोल, अदरवाइज वो जंप नहीं करेगा, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करेगा।
नेक्स्ट क्या है, जेपीई, जेपीई और जेपीओ मतलब जंप if parity even और पैरिटी ऑड। तो पैरिटी इवन कब होती है, जब पैरिटी फ्लैग की वैल्यू वन होती है, अदरवाइज जीरो होती है, राइट। जे जेड और जे जे एन जेड का मतलब क्या है, जंप if zero और जंप if no zero. तो जंप if zero मतलब कि अगर जीरो फ्लैग सेट है, ठीक है, आपने Microprocessor को कमांड दी जे जेड और सिक्सटीन बिट का एड्रेस, तो अगर Microprocessor पाता है क्या कि फ्लैग रजिस्टर में जीरो फ्लैग की वैल्यू वन है, तब तो वो उस एड्रेस पे कंट्रोल को ट्रांसफ़र कर देगा, अदरवाइज उसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन होगा सीक्वेंस में उसको वो एग्जीक्यूट करेगा। तो बेसिकली यहाँ पे फाइव में से फोर फ्लैग्स यूज़ होते हैं, carry flag, carry flag, sign flag, parity flag और zero flag. Auxiliary carry flag यहाँ पे यूज़ नहीं होता। तो इनके बेसिस पे एट कंडीशंस बनेंगी और एट यहाँ पे कंडीशनल जंप इंस्ट्रक्शंस हो जाती हैं, राइट। अब बाकी क्या है कि अगर हमें सब रूटीन को कॉल करना हो, ये तो सिंपल कॉल हो गया, सिंपल जंप कमांड हो गया। अब हमें कॉल करना हो, देखिए कॉल और जंप में डिफरेंस क्या है कि जंप में तो एड्रेस पे जंप कर जाएगा और फिर उसके बाद जो एग्जीक्यूट करता रहेगा वो प्रोग्राम को, लेकिन कॉल में क्या है कि वो एक सब रूटीन को कॉल करेगा, ठीक है, और सब रूटीन से वापस आके मेन प्रोग्राम को फिर दोबारा से एग्जीक्यूट करना होता है। जैसे कि सपोज किसी प्रोग्राम में हमें एक सेकंड का डिले देना है, ठीक है ना, तो बार बार हम वन सेकंड का डिले का प्रोग्राम नहीं लिखेंगे प्रोग्राम में, हम क्या लिखेंगे, एक सब रूटीन का प्रोग्राम बना देंगे अलग से वन सेकंड का डिले, ठीक है ना, और जब जरूरत होगी तो हम उसको कॉल कर लेंगे। तो उस केस में क्या होगा कि एक सेकंड के डिले वाले प्रोग्राम को पहले Microprocessor एग्जीक्यूट करेगा सब रूटीन प्रोग्राम को, और जब वो एंड हो जाएगा तो वापस से मेन प्रोग्राम पे आ जाएगा। तो स्टैक में हमें इसका जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस होता है, कॉल के बाद जो इंस्ट्रक्शन होता है मेन प्रोग्राम में, उसका जो एड्रेस होता है वो स्टैक में हमें सेव करना होता है, जबकि जंप में हमें ऐसा नहीं करना होता, कॉल में हमें ऐसा करना होता है, राइट। तो कॉल का ये सिक्सटीन बिट एड्रेस ये फॉर्मेट हो गया, ये थ्री बिट का कमांड होता है, थ्री बाइट का कमांड होता है, राइट। अब यहाँ पे जो ये तो हो गया अनकंडीशनल कॉल, मतलब कि यहाँ पे तो Microprocessor उस सब रूटीन को कॉल करेगा ही करेगा जिसका एड्रेस हमने यहाँ पे दिया है, ठीक है। अब कंडीशनल कॉल क्या होंगे, यहाँ पे जो जे लिखा है, जे को निकाल फेंकिए, यहाँ जे की जगह क्या आ जाएगा, सी, तो ये सब क्या हो जाएंगे, ये सब हो जाएंगे कंडीशनल कॉल इंस्ट्रक्शन। देख लीजिए यहाँ पे C C, C N C, C P, C M, मतलब जे की जगह केवल सी आ गया है बस, बाकी कंडीशंस वगैरह सब वही हैं, ठीक। इसके बाद रिटर्न कमांड, तो जब सब रूटीन को Microprocessor कॉल कर रहा होता है, कॉल करके एग्जीक्यूट कर रहा होता है, तो उसमें लास्ट में जो कमांड दी होती है वो रिटर्न की दी होती है। इसी से, इसी में क्या करता है Microprocessor, जो स्टैक में उसने जो, जो एड्रेस सेव किया था मेन प्रोग्राम से रिलेटेड, ठीक है ना, उसको वो रिट्रीव करता है और मेन प्रोग्राम पे वापस चला जाता है, राइट। तो इसमें भी क्या करना है आपको, जहाँ पे सी लिखा है, जहाँ पे भी सी लिखा है वहाँ पे क्या लिखना है आपको, आर, तो ये क्या हो जाएंगे, कंडीशनल रिटर्न इंस्ट्रक्शन, ठीक है। अनकंडीशनल रिटर्न इंस्ट्रक्शन क्या होगा, R E T. R E T अगर आपने लिख लिया तो अनकंडीशनल रिटर्न हो जाएगा, और बाकी ये सब क्या है, कंडीशनल रिटर्न इंस्ट्रक्शंस, राइट।
इसके बाद देखिए इसमें आर एस टी दिया हुआ है, आर एस टी रीस्टार्ट, ये सब क्या है आपके पास एट सॉफ्टवेयर इंटरप्ट्स होते हैं, ठीक है ना। जब ये एग्जीक्यूट होंगे तो Microprocessor का कंट्रोल एक स्पेसिफिक मेमोरी लोकेशन पे ट्रांसफर हो जाता है। ये हम लास्ट क्वेश्चन में भी डिस्कस करेंगे अच्छे से, राइट। अब इसके बाद ये पहला पड़ाव पार होता है। दूसरे, explain the various steps involve in the writing the assembly language program. तो इसके लिए मेरे पास नोट्स है, मैं उसके थ्रू आपको बता देता हूँ। देखिए प्रोग्राम को लिखने के लिए क्या करते हैं कि writing a assembly language program is equivalent to give a specific command in a sequence. तो एक सीक्वेंस में हम अ सेट ऑफ कमांड्स देते हैं Microprocessor को टू परफॉर्म अ टास्क, ठीक है ना। अब ये जो प्रोग्राम लिखते हैं वो इस तरीके से लिखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना होता है, प्रोग्रामर को रीड करना होता है प्रॉब्लम को केयरफुली। तो पहले तो प्रोग्रामर भाई समझे कि प्रॉब्लम क्या है सही से, क्योंकि जब तक प्रॉब्लम समझ में नहीं आएगी तब तक उसका सॉल्यूशन तो वो ढूंढ ही नहीं सकता। नेक्स्ट स्टेप में क्या करता है, प्रॉब्लम को समझने के बाद वो उसको ब्रेक करता है स्मॉल स्मॉल स्टेप्स में। स्मॉल स्मॉल स्टेप में ब्रेक करने के बाद उसको वो अरेंज करता है all these steps in a possible sequence using flow chart. Flow chart की हेल्प से जैसे सपोज आपको कोई एक बड़ी प्रॉब्लम दी गई, ठीक है ना, उसको छोटी छोटी प्रॉब्लम में ब्रेक कर लिया और फिर छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन निकाल दिए और उनको अरेंज कर दिया by using a flow chart, ठीक है ना। और फिर इसके बाद लास्ट में translate each block of the flow chart into equivalent mnemonics और इंस्ट्रक्शंस और कमांड्स। तो वो लास्ट में प्रोग्राम लिख लेता है। तो ये तरीका होता है किसी भी प्रोग्राम को लिखने का असेंबली लैंग्वेज में, राइट। ये बहुत सिंपल सा लॉजिक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 2.8, what are the various types of instructions used in assembly language programming, ठीक है ना, और explain one of them in detail. तो इसमें जो दिया गया है data transfer instruction set already हम बता चुके हैं, लॉजिकल इंस्ट्रक्शन सेट हो चुका है। इसके बाद 16 बिट अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शंस, अब इसमें देखिए Quantum में ये दिया हुआ है 16 बिट इंस्ट्रक्शन सेट, भाई ये नहीं होता, ये गलत दिया हुआ है, ये 16 बिट अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शन नहीं होता। सब एम ये भी 16 बिट इंस्ट्रक्शन नहीं होता। ये 16 बिट इंस्ट्रक्शन इसलिए नहीं होता क्योंकि एड एम में 8 बिट का डेटा ऐड होता है, रजिस्टर ए का डेटा ऐड होता है, एक डेटा जो कि मेमोरी में अवेलेबल है और पॉइंटेड बाय क्या है एच एल। तो 8 बिट का एडिशन है भाई, 16 बिट का है ही नहीं ना, इसमें 16 बिट का ही सब्ट्रैक्शन है, ये भी 8 बिट का सब्ट्रैक्शन होता है। I N R M ये भी गलत दिया हुआ है, ठीक है, ये भी ये अपने लिखा है ना 16 बिट अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शंस, तो भाई ये नहीं है, ठीक है, ये आप एग्जाम में मत लिखिएगा, गलत हो जाएगा। डी सी आर एम ये भी गलत है, ठीक है, ये भी 16 बिट का नहीं होता। तो भैया 16 बिट का क्या होता है, 16 बिट के जो कमांड्स होते हैं वो होता है, एक होता है डेड आर पी, ठीक है ना, एक तो ये कमांड होता है 16 बिट का एडिशन यही होता है बेसिकली, एच एल का data R P register pair के साथ में ऐड होता है और वो basically H L register pair में जाके सेव हो जाता है, ये मैंने बताया भी है, ठीक है ना। या हम मान सकते हैं I N X, I N X R P और D C X R P, ये दो कमांड भी क्या होते हैं 16 बिट के हम मान सकते हैं, क्योंकि इसमें आर पी रजिस्टर पेयर का डेटा 1 से इंक्रीज हो जाएगा, यहाँ पे 1 से डिक्रीज हो जाएगा, तो 16 बिट का ऑपरेशन हम मान सकते हैं। अदरवाइज जो 16 बिट का एडिशन होता है उसके लिए ये कमांड होती है, ये तो नहीं होते, जो मैंने क्रॉस किए हैं ये चीज़ नहीं होती, राइट, तो ध्यान रखिएगा इसको। 2.9 explain various looping techniques used in the program.
तो देखिए looping टेक्निक क्या है? Looping is a programming technique होती है जो कि Microprocessor को इंस्ट्रक्ट करती है, बताती है कि भाई एक टास्क है पर्टिकुलर, उसको आपको रिपीट करना है, ठीक है। अब ये सेटअप कैसे होता है? ये सेटअप होता है by changing the sequence of the execution, ठीक है ना। और ये चेंज कैसे होता है? ये change of sequence of execution होता है by using the jump command, ठीक है ना। So this process is done by using the jump instruction. अब दो तरीके के लूप्स क्रिएट कर सकते हैं आप प्रोग्रामिंग में। पहला है कंटिन्यूस लूप। कंटिन्यूस लूप क्या है कि अनकंडीशनल जंप इंस्ट्रक्शंस यूज होता है पहली बात इसमें टू सेटअप these loops. जैसे आपने स्टार्ट कर दिया, स्टार्ट लिखा, कोई आपने टास्क परफॉर्म किया यहाँ पे, ठीक है ना, फिर यहाँ पे आपने जंप कमांड दे दी जे एम पी जंप, ठीक है ना, to A location. A location क्या हो गई? यही लोकेशन हो गई। तो बार बार Microprocessor इस टास्क को परफॉर्म करता रहेगा कंटिन्यूसली, ठीक है ना, विदाउट चेकिंग एनी कंडीशन। जबकि कंडीशनल लूप क्या होगा? कंडीशनल लूप में भी इसी तरीके का काम होगा, लेकिन उसमें एक काउंटर होगा कि सपोज आपको कोई काम पांच बार परफॉर्म कराना है, पांच कंपैरिजन कराने हैं, तो आपको वहाँ पे एक काउंटर की रिक्वायरमेंट होगी। काउंटर आपने स्टार्ट कर दिया फाइव से, एक रजिस्टर में स्टोर करा दिया फाइव, ठीक है ना। फिर आपने टास्क को परफॉर्म किया और काउंटर को वन से रिड्यूस कर दिया और चेक किया भाई कि काउंटर की वैल्यू जीरो हुई या नहीं हुई। अगर जीरो नहीं हुई तो वापस से टास्क परफॉर्म करे, अगर जीरो हो गई है तो भैया स्टॉप कर दे। तो ये क्या हो गया? कंडीशनल लूप हो गया, ठीक। अब काउंटर का यूज़ क्या होता है? काउंटर का यूज़ होता है कंडीशनल लूप को सेटअप करने में कि हमें किसी टास्क को कितनी बार एग्जीक्यूट कराना है, उतनी वैल्यू से हम एक रजिस्टर में वैल्यू को इनिशियलाइज कर देते हैं और फिर उसका हम यूज़ कर लेते हैं, ठीक है ना। काउंटिंग इंडेक्सिंग टेक्निक क्या होती है? काउंटिंग तो वही जो काउंटर की हेल्प से जो कंडीशनल लूप हम सेटअप कर रहे हैं, ठीक है ना, तो उसमें हम एक पर्टिकुलर टास्क को जब हम एक लिमिटेड नंबर ऑफ टाइम्स हम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं या रिपीट कराना चाहते हैं, तो उसमें हम क्या करेंगे, एक रजिस्टर में कुछ एक वैल्यू स्टोर कर देंगे, उसी को हम काउंटिंग बोलेंगे। और इंडेक्सिंग का मतलब क्या है? इंडेक्सिंग का मतलब जब हमें लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा हमें एक्सेस करना होता है, जैसे सपोज आपको प्रॉब्लम दे दी जाए कि भाई कि सपोज हंड्रेड नंबर्स हैं, उनको अरेंज करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में या असेंडिंग ऑर्डर में, तो हंड्रेड नंबर्स को एक्सेस करने के लिए अब आप इंडेक्सिंग का यूज़ करोगे, मतलब एक मेमोरी पॉइंटर आप इनिशियलाइज करोगे जो कि पॉइंट करता रहेगा उन नंबर्स को और उसकी हेल्प से आप उन नंबर्स को एक्सेस करोगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन 2.10 में आपको एक असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम बनाना है जिसमें टूस कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना है without using any logical instruction, मतलब सी एम ए कमांड का यूज़ आपको नहीं करना और आपको रिजल्ट को स्टोर करना है मेमोरी में। तो आप कैसे बनाएंगे देखिए, सबसे पहले आप नंबर को रीड करोगे रजिस्टर ए में, तो वो एल डी ए कमांड से यूज़ कर लोगे। तो एल डी ए से क्या होगा कि two two zero zero location पे मेमोरी में जो भी एट बिट का डेटा है वो रजिस्टर ए में आ जाएगा, राइट। अब फिर उस डेटा को आप रजिस्टर बी में कॉपी कर दोगे, ठीक है ना। तो रजिस्टर बी का कंटेंट ए में आ जाएगा, मतलब कि जो मेन नंबर है वो पहले आपने ए में लिया फिर बी में कॉपी कर दिया।
अब रजिस्टर ए में आपने एफ एफ स्टोर करा लिया, ठीक है ना। एफ एफ स्टोर क्यों कराया, क्योंकि आपको वंस कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना है, तो one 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 में से उस नंबर को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो आपने पहले ए में एफ एफ स्टोर करा लिया, फिर आपने सब बी कमांड दे दी तो ए माइनस बी हो जाएगा, तो मतलब F F minus register A का बी का डेटा, दैट इज जो नंबर था वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो वंस कॉम्प्लीमेंट आपको रजिस्टर ए में मिल जाएगा। अब आपने क्या किया कि रजिस्टर ए में वन जीरो वन को और ऐड कर दिया तो वो टूज कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा ए का डेटा, और फिर आपने स्टोर करा दिया S T A two three double zero command से, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो जाएगा प्रोग्राम। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू, देखिए दूसरा पड़ाव पार हो गया, तीसरे में क्या होगा कि टू पॉइंट इलेवन क्वेश्चन, इसमें क्या करना है आपको, वेरियस डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस आपको एक्सप्लेन करने हैं। तो डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस ये सब हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, L X I R P, L X, L X I S P, S P मतलब स्टैक पॉइंटर, ठीक है ना, तो आर पी की जगह स्टैक पॉइंटर हो जाएगा। तो move R comma M, L D X R P, ये सब हम कवर कर चुके हैं, राइट। अब आते हैं next question two point twelve, explain various sixteen bit arithmetic instructions. अब देखिए यहाँ पे सिक्सटीन बिट अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शंस के बारे में बताना है। तो देखिए इन्होंने यहाँ पे फिर गलती की हुई है, ये भी गलत है, ये भी इंस्ट्रक्शन गलत है, ये एट एट बिट के अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शंस है, राइट। तो ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना, ठीक। I N R M ये भी गलत है, डी सी आर एम ये भी गलत है, हाँ ये सही है, ये सही है, और क्या लिखोगे आप, डेड आर पी, ठीक है। तो ये तीन कमांड आप लिख सकते हैं इसमें, राइट। अब इसके बाद रोटेशनल इंस्ट्रक्शन, रोटेशनल इंस्ट्रक्शंस में R L C command, R R C command, ठीक, आर ए आर कमांड और आर ए एल कमांड, ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ अच्छे से, ठीक है। इसके बाद question number fourteen, explain the compare operation of microprocessor, ये भी मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब इसमें आप एग्जाम्पल में आप समझ सकते हैं क्या कि एग्जाम्पल एक बार देख लेते हैं, राइट। तो जैसे C M P R M, R oblique M, तो यहाँ पे C M P R B command होती है और C M P M B command होती है, लेकिन C M P R oblique M कोई कमांड नहीं होती, राइट। तो सी एम पी बी आपने कमांड दे दी Microprocessor को, तो इसमें क्या होगा, रजिस्टर ए का डेटा कंपेयर होगा रजिस्टर बी के साथ में, और लेट सपोज ए में फिफ्टी सेवन है और बी में क्या है सिक्सटी टू, तो यहाँ का, यहाँ पे ए का डेटा लेस है एज कंपेयर टू बी, तो कैरी फ्लैग क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा, कैरी फ्लैग दिया सेट, क्योंकि ये डिसिमिलर नंबर है तो जीरो फ्लैग की वैल्यू जीरो हो जाएगी, राइट। अगर दोनों सेम होते तो जीरो फ्लैग की वैल्यू वन हो जाती और कैरी फ्लैग की वैल्यू जीरो हो जाती, राइट। तो ये कंपैरिजन ऑलरेडी हम कर चुके हैं, राइट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तो देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आपको क्या करना है, सिक्सटीन बाइट का डेटा जो मेमोरी में स्टोर है at the location two zero five F, ये फाइव एफ नहीं होगा, फाइव जीरो होगा, ठीक है ना, जो सॉल्यूशन में दिया उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि यहाँ पे फाइव जीरो दिया है। Write a program Transfer the entire block of data to new memory location starting from two zero five zero. तो आपको दो मेमोरी पॉइंटर इनिशियलाइज करने पड़ेंगे। तो पहले आपने इनिशियलाइज कर दिया एच एल रजिस्टर पेयर जो कि सोर्स को पॉइंट कर रहा है, सोर्स मतलब कि जहाँ पे नंबर्स अवेलेबल हैं, और डी ई रजिस्टर पेयर आपने इनिशियलाइज कर दिया जो कि डेस्टिनेशन मेमोरी को पॉइंट कर रहा है, राइट। इसके बाद आपको क्योंकि टेन डेटा बाइट्स को ट्रांसफर करना है इसलिए काउंटर इनिशियलाइज करना पड़ेगा आपको। और लेट सपोज आपने बी रजिस्टर यूज़ कर लिया इसमें, तो M B I B comma ten, ten मतलब सिक्सटीन होता है। सिक्सटीन कैसे, जब ये आप डेसिमल में कन्वर्ट करोगे तो ये सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है। Ten in hexadecimal is equivalent to sixteen in decimal होता है, राइट। तो अब इसके बाद क्या करोगे आप कि मूव ए कॉमा एम, तो जहाँ पे एच एल रजिस्टर पॉइंट कर रहा है वहाँ से पहला डेटा कॉपी हो जाएगा किसमें, रजिस्टर ए में। पहला नंबर आ गया ए में, सोर्स मेमोरी से, राइट। फिर आपने क्या किया कि भाई इसको स्टोर कर दो कहाँ पे, मेमोरी में, किस लोकेशन पे, pointed by D E register pair, ठीक है ना। तो डी ई रजिस्टर पेयर कहाँ पॉइंट कर रहा है, जहाँ डेस्टिनेशन मेमोरी है, तो वहाँ ले जाकर रजिस्टर ए का डेटा कॉपी हो गया। एक डेटा बाइट क्या हो गया, कॉपी हो गया। आप क्या करोगे, आप पॉइंटर्स, सोर्स पॉइंटर और मैं सोर्स मेमोरी पॉइंटर और डेस्टिनेशन मेमोरी पॉइंटर दोनों को अपडेट कर दोगे, इंक्रीज कर दोगे दोनों की वैल्यू को वन वन से। तो एच एल में क्या आ जाएगा टू जीरो फाइव वन और डी ई में क्या आ जाएगा टू जीरो सेवन वन, ठीक है ना। और इसके बाद पॉइंटर की वैल्यू को आप काउंटर की वैल्यू को वन से डिक्रीज कर दोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आप वन जीरो से डिक्रीज होगा, माइनस वन करोगे तो नाइन नहीं रहेगा, ठीक है ना। यहाँ पे वन डिक्रीज करने के बाद क्या आएगा एफ जीरो एफ एच, ये किसकी वैल्यू आ जाएगी, बी की वैल्यू, ठीक। इसके बाद अब क्योंकि बी की वैल्यू जीरो नहीं है तो अगेन जो Microprocessor का कंट्रोलर है, कंट्रोल है वो नेक्स्ट लोकेशन पर चला जाएगा, मतलब कि अगेन नेक्स्ट डेटा वहाँ पे ट्रांसफर होगा, कॉपी हो जाएगा, राइट। तो ये चलता रहेगा जब तक कि बी की वैल्यू जीरो जीरो ना हो जाए, ठीक है। और जीरो जीरो तब होगी जब सिक्सटीन बिट का डेटा कॉपी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप प्रोग्राम बना सकते हैं, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए तीसरा पड़ाव भी पार हो गया, चौथा पड़ाव लास्ट। इसमें क्या करना है आपको, write a short note on a counter and time delay operation in the microprocessor. तो काउंटर्स क्या होते हैं, counters are mainly use to keep track the event. तो किसी टास्क को कितनी बार परफॉर्म करना है, ठीक है ना, वो आप काउंटर की हेल्प से ही करते हो, right. So it can be designed by loading an appropriate number into one register of microprocessor, then increase और डिक्रीज इंस्ट्रक्शन का आप यूज़ करते हो। जैसे यहाँ पे डी सी आर का आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है ना। पहले बी में आपने टेन लोड कर दिया, टेन मतलब सिक्सटीन इन डेसिमल लोड कर दिया, फिर उसको आप डिक्रीज करा रहे हो, ठीक। तो ये आप काउंटर का यूज़ कर रहे हो, ठीक। तो देखिए यहाँ पे फ्लो चार्ट की हेल्प से भी दिया हुआ है। सबसे पहले आपने काउंटर को इनिशियलाइज करा दिया, फिर आपने जो भी टास्क परफॉर्म कराना वो करा लिया, फिर अपडेट कर दिया, काउंटर की वैल्यू को डिक्रीज करा दिया, इंक्रीज करा दिया, और फिर चेक किया कि भाई काउंटर जीरो हुआ या नहीं हुआ, अगर नहीं हुआ तो रिपीट करा दिया। तो ये हो गया इस तरीके से। अब टाइम डिले क्या होता है, टाइम डिले जब हमें कभी किसी पर्टिकुलर प्रोग्राम में कोई डिले प्रोवाइड करना होता है तो हम टाइम डिले प्रोग्राम का यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या होता है, एक डिले रजिस्टर होता है। डिले रजिस्टर मतलब एक काउंटर रजिस्टर ही होता है जिसको आप डिक्रीज़ कराते हो, और डिक्रीज़ कराने के बाद चेक करते हो कि भाई इसकी वैल्यू जीरो हुई या नहीं हुई। अगर जीरो नहीं हुई ठीक है ना, तो वो अगेन रजिस्टर को क्या करते हैं हम डिक्रीज कराते हैं, फिर चेक करते हैं। तो इस तरीके से कुछ हमारा एक टाइम है वो हमारा क्या होता रहता है, कंज्यूम होता रहता है और हम डिले इस तरीके से प्रोवाइड करते हैं, राइट। अब देखिए question number seventeen, write the different procedures use to generate a specific delay. तो यहाँ पे टाइम डिले रजिस्टर, हम जो डिले प्रोग्राम्स बनाते हैं, ठीक है, पहली बात देखिए इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है और वो Microprocessor playlist में पड़ा हुआ है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे तरीके से मैंने उसमें समझाया है, ठीक है ना। आप उस वीडियो की हेल्प भी ले सकते हो। मैं यहाँ पे बस थोड़ा बेसिक आपको बता देता हूँ, ठीक है ना, लेकिन आपको बहुत अच्छे समझना है तो आप उस वीडियो की हेल्प ले सकते हैं, राइट। तो देखिए हम तीन तरीके से टाइम डिले प्रोवाइड कर सकते हैं, या तो एक सिंगल रजिस्टर का यूज़ करके, या रजिस्टर पेयर का यूज़ करके, या नेस्टेड लूप, ठीक। तो मैं यहाँ पे वन पेयर का यूज़ करके बता देता हूँ, ठीक है ना, कैसे हम प्रोग्राम बनाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले हम रजिस्टर सी, यहाँ पे कोई भी एक रजिस्टर ले सकते हैं एट बिट का, उसमें एक काउंट नंबर हम स्टोर कर देते हैं, ठीक है, और फिर उसको डिक्रीज़ कराते हैं कब तक, जब तक कि उसकी वैल्यू जीरो ना हो जाए। तो डिक्रीज कराया और फिर चेक किया कि सी की वैल्यू जीरो हुई या नहीं हुई। अगर जीरो नहीं हुई तो अगेन हम बैक लोकेशन पे गए, मतलब D C R, D C R C किया, राइट, तो डिक्रीज कराते रहे। अगर हमें इसमें टाइम डिले पता करना है कि कितना डिले हमने प्रोवाइड करा दिया, तो उसके लिए हमें यहाँ पे नंबर ऑफ टी स्टेट लिखनी होती है। तो इस कमांड के लिए सेवेंटी, इसके लिए फोर, इसके लिए ten oblique seventy. Condition true होगी तो टेन, कंडीशन फॉल्स होगी तो सेवेंटी स्टेट लगेंगी, ठीक है ना। अब जो टोटल टी स्टेट्स जो रिक्वायर्ड है, टाइम जो रिक्वायर्ड है, वो कैसे फाइंड करेंगे कि सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो looping होगी वो इन दो कमांड्स के बीच में होगी, ठीक है ना। तो ये वाला कमांड केवल एक बार एग्जीक्यूट होगा, तो सेवन लिख दिया आपने। फिर ये जो जितने जो लूप हैं वो जितनी बार चलेगा, वो कितनी बार चलेगा, वो डिपेंड करेगा ये काउंट वैल्यू पे। तो काउंट माइनस वन टाइम्स ये लूप चलेगा, तो काउंट माइनस वन कर दिया और इन दोनों को आपने ऐड कर दिया, four plus ten, condition true होगी। लास्ट वाला जो काउंट होगा उसमें कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, तो उसमें टेन की जगह सेवन यूज़ करेंगे, ठीक है ना। तो वही यहाँ पे लिखा भी हुआ है फोर प्लस सेवन। तो जब आप इसको अब सॉल्व करोगे for count equal to five, तो फाइव आपने यहाँ पे इस इक्वेशन में पुट कर दिया, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा सेवेंटी फोर। अगर ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी Microprocessor की टू मेगाहर्ट्ज़ है तो फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी अगर सपोज टू मेगाहर्ट्ज़ है तो टाइम पीरियड आपने निकाल दिया, वन टी की वैल्यू आ जाएगी one by two megahertz, that is zero point five micro second, ठीक। अब हम ये वाला जो टी की वैल्यू है अगर इसमें रखेंगे सेवेंटी फोर टी है ना टोटल टाइम, तो यहाँ पे जो वैल्यू निकल के आएगी थर्टी सेवन माइक्रो सेकेंड का आप डिले प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे इस प्रोग्राम में काउंट की वैल्यू फाइव लेके चलते हैं तो ठीक। अगर इससे ज़्यादा हम काउंट की वैल्यू लेते हैं तो मैक्सिमम क्या हो सकती है, यहाँ पे एफ एफ डेटा हो सकता है, और एफ एफ की इक्विवेलेंट डेसिमल वैल्यू होती है टू फिफ्टी फाइव। तो यहाँ पे टू फिफ्टी फाइव हमने इस इक्वेशन में वैल्यू पुट कर दी, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, ठीक है। तो इसी में हमने वैल्यू पुट कर दी 255 तो मैक्सिमम इतना डिले प्रोवाइड कर सकते हैं। अब कभी हमें ये कितना हो गया आ, ये हो गया लगभग वन माइक्रो लिखा है तो 1.7 मिली सेकेंड अगर सपोज़ सेकंड में डिले प्रोवाइड करना है तो आप इस मेथड का यूज़ नहीं कर सकते। उसके लिए रजिस्टर पेयर मेथड का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है ना? तो रजिस्टर पेयर मेथड में भी यही मेथड है, बस इसमें क्या होता है कि जब हम रजिस्टर पेयर की वैल्यू को डिक्रीज करते हैं वन से तो ज़ीरो फ्लैग सेट नहीं हो पाता। मतलब कि जब बीसी की value zero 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 हो जाएगी बीसी रजिस्टर पेयर की वैल्यू, उसके बाद भी ज़ीरो फ्लैग सेट नहीं होगा तो मतलब वो इन्फानाइट लूप क्रिएट हो जाएगा। तो उस कंडीशन को अवॉइड करने के लिए हम यहाँ पे मूव ए कॉमा सी करते हैं और ओ आर ए बी करते हैं। तो जब बी और सी रजिस्टर की वैल्यू दोनों की वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगी तो ओ आर ए बी का रिज़ल्ट भी क्या आ जाएगा? ज़ीरो ज़ीरो। क्यों? क्योंकि पहले सी की वैल्यू को हमने ए में कॉपी कर दिया और फिर ए को हमने और करा दिया किसके साथ में? ए के साथ में। लॉजिकली और ए बी और सी बी और सी क्यों लिखा है? क्योंकि सी वाली वैल्यू को ऑलरेडी आपने कॉपी कर दिया रजिस्टर ए में। ठीक है? तो ओ आर ए बी में क्या होगा? रजिस्टर ए का कंटेंट और हो जाएगा रजिस्टर बी के साथ में, ठीक है? तो अगर बी सी रजिस्टर पेयर की वैल्यू ज़ीरो हो गई है तो ओ आर ए का रिज़ल्ट हो जाएगा ज़ीरो, इससे ज़ीरो फ्लैग सेट हो जाएगा और कंडीशन ट्रू हो जाएगी तो ये लूप ब्रेक हो जाएगा, राइट? तो इस तरीके से हम इसमें यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो इक्वेशन बन के आएगी, यहाँ पे भी वही प्रोसीजर है। यहाँ पे ये looping होगी, राइट? ये looping होगी क्योंकि देखिए बैक यहाँ लिखा है और बैक यहाँ लिखा है, तो looping इन कमांड्स के बीच में होगी। यहाँ पे बैक यहाँ लिखा है और यहाँ लिखा है तो looping इनके बीच में होगी, राइट? तो इस तरीके से यहाँ पे आप जब एल एक्स आई बी के लिए लिखोगे टेन टी स्टेट यूज़ होती हैं, लूप में कितना होंगे, कितने बार लूप चलेगा, काउंट माइनस वन टाइम्स, ठीक है। और लास्ट लूप में क्या होगा कि भाई यहाँ पे जो टेन टी स्टेट है उसकी जगह सेवन टी स्टेट यूज़ होंगे। तो इस तरीके से यही सेम प्रोसीजर है, इसको आप रिपीट करोगे तो देखोगे आप यहाँ पे कि काउंट की किसी स्पेसिफिक वैल्यू के लिए ये वैल्यू निकल के आ रही है, ठीक है ना। तो ये प्रोसीजर हो गया। अब नेस्टेड लूप के लिए आप खुद ही देख सकते हैं, इसी तरीके से ये भी प्रोसेस है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 2.18। तो इस क्वेश्चन में आपको एक प्रोग्राम लिखना है टाइम डिले का, जो कि 0.5 मिली सेकेंड का डिले प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है ना, Microprocessor में, जिसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी दी हुई है सोर्स की सिक्स मेगाहर्ट्ज़, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्रिस्टल ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी दी हुई है आपको, ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी नहीं दी, तो ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, सिक्स डिवाइडेड बाई टू, ठीक है ना, थ्री मेगाहर्ट्ज़। तो थ्री मेगाहर्ट्ज़ ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी हो गई, ठीक है। अब इसके बाद जो टी की वैल्यू होगी वो आपने फाइंड कर ली one by three megahertz, that is zero point three three. तो रिक्वायर्ड टाइम कितना हो जाएगा कि ये आ, आपके पास जीरो पॉइंट फाइव मिली सेकेंड का डिले प्रोवाइड करना है आपको, रिक्वायर्ड ये है, और एक टी स्टेट से कितने डिले प्रोवाइड होता है, zero point three three micro second, ठीक है ना, ये हमने फाइंड किया। तो टोटल टी स्टेट कितनी रिक्वायर्ड है आपको, वन फाइव जीरो जीरो। अब वन फाइव जीरो जीरो के अकॉर्डिंग आपको काउंट की वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखिए यहाँ पे वही सेम प्रोग्राम जो मैंने यहाँ पे बताया आपको, ये वाला प्रोग्राम, ये वाला प्रोग्राम आपको एज इट इज़ कॉपी करना है, ठीक है, कि इसमें जो डिले है वो जीरो पॉइंट फाइव माइक्रो सेकेंड का है।
जो कि हम फर्स्ट मेथड के थ्रू प्रोवाइड नहीं कर सकते। तो इसी वजह से हमने यहाँ पे सेकंड मेथड यूज़ किया है, ठीक। तो यहाँ पे आपको, यहाँ पे जो टोटल काउंट है, ठीक है ना, वो आपको काउंट की वैल्यू तो पता करनी है, लेकिन टोटल जो टी स्टेट्स हैं उसके लिए ये वाला इक्वेशन आपको यूज़ करना पड़ेगा। क्या कि ten plus count minus one into क्या हो जाएगा twenty four plus twenty one, ठीक। तो वही आपने यहाँ पे यूज़ किया, ठीक। तो यहाँ से आप काउंट की वैल्यू को, यहाँ पे वन अननोन है, ठीक, तो अननोन क्या काउंट, उसकी वैल्यू को फाइंड किया, उसकी वैल्यू क्या हो गई सिक्सटी टू। अब सिक्सटी, अब जब काउंट की वैल्यू सिक्सटी टू आएगी, ये आपके पास हेक्साडेसिमल में नहीं है, डेसिमल में वैल्यू होगी, तो इसको आप हेक्साडेसिमल में चेंज करोगे। इसके लिए सिक्सटीन, सिक्सटी टू का डिवाइड करोगे सिक्सटीन से, थ्री टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर बचेगा फोर्टीन, फोर्टीन को लिखोगे आप ई, ठीक। और फिर इसके बाद सिक्सटीन को अगेन डिवाइड करोगे तो जीरो टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर आएगा थ्री, ठीक है ना। अब इसको इस ऑर्डर में लिखोगे तो थ्री आपके पास हेक्साडेसिमल वैल्यू हो गई, ये काउंट की एक्चुअल वैल्यू है, ठीक है ना। तो ये गलती मत करिएगा कि सिक्सटी टू पे आप आंसर लिखाएं, तो सिक्सटी टू नहीं होगा, थ्री आंसर होगा। Now the next question is, if the clock frequency is five megahertz then how many times is required to execute an instruction of sixteen eighteen T. तो देखिए यहाँ पे क्लॉक फ्रीक्वेंसी फाइव मेगाहर्ट्ज़ दी हुई है, तो टाइम पीरियड की वैल्यू क्या हो जाएगी वन बाई एफ, तो ये इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो पॉइंट टू माइक्रो सेकेंड, ठीक। तो time required to execute sixteen T state instruction, तो इसको एग्जीक्यूट करने के लिए कितना टाइम लगेगा, तो एटीन टी चाहिए इसमें, एक टी की वैल्यू आपको पता है, तो एटीन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो थ्री पॉइंट सिक्स माइक्रो सेकेंड इसका आंसर आ जाएगा। Now the next question is write a short note on debugging technique. तो डिबगिंग टेक्निक मतलब कि जब आप वो टाइमिंग टाइम डिले से रिलेटेड प्रोग्राम लिखते हो तो उसमें कुछ एरर होने के चांसेस होते हैं, तो वो एरर कहाँ कहाँ पॉसिबल है, हो सकती हैं, ठीक है, तो वो क्या होंगी। तो देखिए पहली एरर क्या हो सकती है कि भाई आपने जो जो डिले लूप जो क्रिएट किया है उसमें जो नंबर ऑफ टी स्टेट्स आपने काउंट किए हैं वो सही से काउंट नहीं की हो, ठीक है ना, हो सकता है उसमें कोई एरर की हो आपने, या हो सकता है आपको जितने बार लूप चलाना हो, ठीक है ना, error in the calculating how many times a loop is repeated, तो कितनी बार लूप रिपीट करेगा ये कैलकुलेट करने में हो सकता है आपको गलती, आपने गलती कर दी हो, ठीक है। हो सकता है आपने क्या हो कि जो डिले काउंट की वैल्यू है उसको हेक्साडेसिमल से इक्विवेलेंट जो डेसिमल वैल्यू है उसको हेक्साडेसिमल वैल्यू में चेंज नहीं किया हो, या वाइस वर्सा। जैसे आपने देखिए यहाँ पे सपोज आपने काउंट की वैल्यू 62 फाइंड कर ली, लेकिन 62 को एज इट इज़ आपको यहाँ पे नहीं पुट करना प्रोग्राम में, यहाँ पे 62 पुट कर दिया तो गलत हो जाएगा। यहाँ पे क्या करना है आपको हेक्साडेसिमल वैल्यू पुट करनी है। और सपोज यहाँ पे अगर आपने लिखा है सपोज 10, ठीक है ना, तो 10 का मतलब ये आ, कितनी बार लूप चलेगा, काउंट की वैल्यू क्या होगी, 10 नहीं होगी यहाँ पे, काउंट की वैल्यू यहाँ पे होगी 16, तो यहाँ पे जो काउंट की वैल्यू रखोगे वो डेसिमल में होनी चाहिए। तो ये कुछ एरर्स हो सकती हैं, ठीक। तो वही सब यहाँ बताया गया है, ठीक है ना। हो सकता है आपने जो जंप लोकेशन है वो गलत स्पेसिफाई की हो प्रोग्राम लिखने में, ठीक है। हो सकता है आपने 16 बिट डिक्रीमेंट के बाद में जीरो फ्लैग का डायरेक्टली यूज़ कर लिया हो, ठीक। जैसे कि यहाँ पे आपने प्रोग्राम लिखा डी सी एक्स बी के बाद में आपने जे एन जेड बैक लिख दिया, ये दो कमांड नहीं लिखे तो प्रोग्राम गलत हो जाएगा क्योंकि इनफाइनाइट लूप क्रिएट हो जाएगा। तो ये कुछ बेसिक एरर्स हैं, ठीक है ना, जो टाइम डिले प्रोग्राम को लिखते समय हो सकती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, write a short note on eight zero eight five mic interrupt system. तो इसके लिए मैं आपको नोट्स से डिस्कस कर देता हूँ, मेरे पास नोट्स हैं, एट पॉइंट्स में हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए eight zero eight five microprocessor का जो इंटरप्ट हार्डवेयर स्ट्रक्चर होता है वो इस तरीके का होता है। तो इसमें एक जो फ्लिप फ्लॉप होता है वो होता है इंटरप्ट इनेबल फ्लिप फ्लॉप, ठीक है। ये basically S R flip flop होता है। एस पे हम इनपुट देते हैं ई आई इंटरप्ट इनेबल, ठीक है, और आर पे हम देते हैं डी आई रीसेट और एनी इंटरप्ट रिकॉग्नाइज। तो जब भी कोई भी इंटरप्ट रिकॉग्नाइज होती है तो यहाँ पे वन हो जाता है, यहाँ पे वन होगा तो और गेट की वजह से आर की वैल्यू वन हो जाएगी, तो यहाँ पे ये जो फ्लिप फ्लॉप है वो रीसेट हो जाएगा, दैट इज़ जीरो, ठीक है। तो उस समय कोई भी और इंटरप्ट इसमें एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो देखिए अगर हमें आई एन टी आर को एग्जीक्यूट करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पे हमें वन मिले। तो वन कब मिलेगा, जब हम ई आई इंस्ट्रक्शन दे के इस आई ई फ्लिप फ्लॉप को सेट करेंगे, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर दिया हुआ है। अब हम प्रोसीजर पे आते हैं। तो देखिए जो भी इंटरप्ट प्रोसेस होती है उसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं with the help of eight following steps. Number one is interrupt process should be enabled by writing the instruction E I. E I एक कमांड होती है, जब ई आई कमांड दोगे तो उससे क्या होगा कि ये जो फ्लिप फ्लॉप मैंने आपको बता रहा था ये सेट हो जाएगा। ई आई कमांड से एस की वैल्यू वन हो जाएगी और एस आर में जब एस की वैल्यू वन होती है तो यहाँ पे ये फ्लिप फ्लॉप सेट हो जाएगा, इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, तभी ये प्रोसेस स्टार्ट होती है, right. When the microprocessor is executing the program it checks it checks the I N T R line during the execution of each instruction. हर एक इंस्ट्रक्शन के एंड में वो I N T R line को चेक करता है Microprocessor कि भाई उस पर कोई लॉजिक वन तो नहीं आ गया। लॉजिक वन मतलब कि I N T R line जो कि Microprocessor में एक हार्डवेयर पिन होती है उस पर इंटरप्ट एक्टिव हो जाती है अगर आप वन दोगे इस पर तो, ठीक। तो वो चेक करता रहता है microprocessor. If I N T R line is high and interrupt is enabled, it will send a signal called I N T A bar. तो I N T A bar signal generate हो जाता है और फिर I N T A bar signal generate होके क्या करता है, ये एक तरीके से रीस्टार्ट इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करता है, इनिशियलाइज करता है by using the external hardware, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि जब ये दोनों कंडीशन वन होंगी, ये भी वन होगा और ये भी वन होगी, तो यहाँ पे क्या होगा, get the R S T code from the external hardware. External hardware से हम क्या है एक कोड लेंगे और उस कोड की हेल्प से एक स्पेसिफिक लोकेशन पे हम Microprocessor के कंट्रोल को ट्रांसफर कर देंगे।
So when the microprocessor receives the RST instruction, it will save the memory address into the stack. ठीक है, after the completion of the given task microprocessor again returns to the main program. Microprocessor का कंट्रोल अगेन मेन प्रोग्राम पे आ जाता है। And then the interrupt service routine should include the instruction E I to enable the interrupt again. तो जब सर्विस रूटीन में Microprocessor किसी ऑपरेशन को परफॉर्म कर रहा होता है तो उसमें एक ई आई इंस्ट्रक्शन भी होना चाहिए, क्योंकि अगर ई आई इंस्ट्रक्शन नहीं होगी तो उसके बाद क्या होगा कि Microprocessor सपोज जिस इंटरप्ट को एग्जीक्यूट कर रहा है उसके बाद वो किसी और इंटरप्ट को एग्जीक्यूट ही नहीं कर पाएगा। रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पे एक बार इंटरप्ट अगर आ गई, Microprocessor किसी इंटरप्ट को एग्जीक्यूट कर रहा है तो ऑटोमेटिकली ये जो फ्लिप फ्लॉप है वो रीसेट हो जाता है, क्योंकि आर की वैल्यू वन हो जाती है। आर की वैल्यू वन क्यों हो जाती है, क्योंकि लिखा हुआ है यहाँ पे any interrupt is recognise then microprocessor will active this particular line, one send कर देगा, वन हो जाएगा तो आर की वैल्यू वन, आर की वैल्यू वन, तो यहाँ पे ये जीरो हो जाएगा, ठीक है ना, क्यू की वैल्यू जीरो, और जीरो अगर ये हो गई तो Microprocessor फिर किसी इंटरप्ट को एग्जीक्यूट ही नहीं करेगा, राइट। तो at the end of the subroutine the RST instruction will retrieve the memory address from the stack and return to the main program. तो इंटरप्ट सर्विस रूटीन को कंप्लीट करने के बाद Microprocessor अगेन मेन प्रोग्राम पे आ जाता है with the help of retrieving the address which is already stored in the stack, ठीक है। तो ये हो जाती है इंटरप्ट प्रोसेस। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 22। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 22 में जो इंटरप्ट होता है वो क्या होता है, basically interrupt is a process by which the normal working of 8085 microprocessor is interrupted so as to provide the service to IO और perform another job is called interrupt. तो जैसे आप सपोज कोई मूवी देख रहे हो घर पे लैपटॉप पे, तो घर में कोई आ जाता है तो क्या जैसे गेट पे नॉक किया तो वो एक तरीके से इंटरप्ट सिग्नल हो गया। तो आप क्या करोगे, आप पॉज बटन से उस मूवी को पॉज करोगे और फिर उसके बाद जो भी गेट पे आया है उसको देखने जाओगे भाई किसने नॉक किया गेट, ठीक है ना। तो एक तरीके से वो इंटरप्ट सिग्नल हो गया। उसी तरीके से Microprocessor में भी होता है। अब Microprocessor में हार्डवेयर interrupts की बात करें तो फाइव हार्डवेयर interrupts होती हैं, trap, R S T seven point five, six point five, five point five and I N T R. तो ट्रैप जो है it is the highest priority interrupt and it is non maskable, मतलब अगर ये इंटरप्ट आ गई तो Microprocessor इसको एग्जीक्यूट करेगा ही करेगा और उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है। जबकि ये R S T seven point five, six point five, five point five ये सब क्या है, मास्केबल। मास्केबल मतलब कि आप सेम कमांड की हेल्प से इनको इनेबल या डिसेबल कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, और इनके वेक्टर एड्रेसेस फिक्स होते हैं, ठीक है ना। वो क्या होते हैं वो अभी हम डिस्कस करेंगे। और आई एन टी आर के लिए कोई वेक्टर एड्रेस नहीं होता, एक्सटर्नल हार्डवेयर के थ्रू हमें कोई एक एड्रेस प्रोवाइड कर आ, देना पड़ता है, ठीक है ना, जिस लोकेशन पे वो टास्क रिलेटेड चीज़ें अवेलेबल हो, राइट।
तो जैसा मैंने बताया कि ट्रैप और ये R S T seven point five, six point five, five point five, ये सब क्या है, वेक्टर्ड इंटरप्ट। तो इनके लिए कोई स्पेसिफिक कॉल लोकेशन फिक्स होती है, राइट। ये वेक्टर एड्रेस बोलते हैं या कॉल लोकेशन बोलते हैं। तो जैसे for example R S T seven point five है, तो इसके लिए एड्रेस लिखा है हमने जीरो जीरो थ्री सी। ये कैसे लिखा है कि हमने जो इंटरप्ट नंबर है उसको एट से मल्टीप्लाई किया पहले, तो seven point five into eight तो क्या हो जाएगा ये सिक्सटी, ठीक है ना। ये डेसिमल वैल्यू है, इसको हेक्साडेसिमल में चेंज किया, सोलह तीन अड़तालीस और सी मतलब बारह, अड़तालीस प्लस बारह साठ हो जाता है, राइट। तो ये हमने थ्री सी लिख दिया। ठीक, इसी तरीके से जो ट्रैप है it is equivalent to R S T four point five, क्योंकि फोर पॉइंट फाइव को जब एट से मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी सिक्स आएगा और जब इसको हेक्साडेसिमल में चेंज करोगे तो ट्वेंटी फोर आता है, ठीक है। तो मान सकते हैं कि ट्रैप जो है इसकी इक्विवेलेंट है। तो इस तरीके से आप वेक्टर्ड इंटरप्ट्स के लिए कॉल लोकेशन भी फाइंड कर सकते हो। एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है सपोज कि R S T six point five का वेक्टर एड्रेस क्या होता है या कॉल एड्रेस क्या होता है, तो वो आप फाइंड कर सकते हो इस मेथड से, ठीक। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। इसमें जो पूछा गया है, इसमें क्या पूछा गया है कि इंटरप्ट क्या होते हैं, रोल ऑफ इंटरप्ट क्या होता है, टाइप्स ऑफ इंटरप्ट क्या होते हैं, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर वगैरह। तो हम ये सारी चीज़ें कवर कर चुके हैं, बस सॉफ्टवेयर इंटरप्ट बाकी है। तो सॉफ्टवेयर इंटरप्ट क्या होता है कि Microprocessor के इंस्ट्रक्शन सेट में एट इंस्ट्रक्शंस ऐसे होते हैं, ठीक है, जिसकी हेल्प से हम Microprocessor को इंटरप्ट कर सकते हैं और एक स्पेसिफिक सब रूटीन कॉल करके और कोई भी टास्क परफॉर्म कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे R S T zero, R S T one, R S T two up to R S T seven जो इंस्ट्रक्शंस हैं उन्हीं को सॉफ्टवेयर इंटरप्ट हम बोलते हैं। These are the R S T का मतलब क्या होता है, रीस्टार्ट इंस्ट्रक्शन, ठीक है ना। अब इसमें आ, क्या होगा कि with the help of execution of instruction microprocessor complete the software interrupts, ठीक है। इसमें जब Microprocessor इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करेगा इनको R S T zero, R S T one, तो इनको कंप्लीट करने के बाद अगेन Microprocessor मेन प्रोग्राम पे आ जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब भी इन इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करेगा Microprocessor तो स्टैक में जो भी करंट एड्रेस है उसको सेव कर देगा, ठीक है ना। जब भी सब रूटीन कंप्लीट होगा, सब रूटीन प्रोग्राम कंप्लीट होगा, तो वापस से स्टैक से वो डेटा प्रोग्राम काउंटर में लोड करके वो मेन प्रोग्राम पे आ जाएगा, ठीक है ना। अब इसमें जो एड्रेसेस होते हैं इनके वो फिक्स होते हैं, ठीक है। जैसे आर एस टी जीरो का एड्रेस है जीरो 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 जीरो, ठीक है, आर एस टी वन का है जीरो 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 एट, ठीक है। अब ये एड्रेसेस हमने कैसे फाइंड किए, जो हमने टेक्निक यहाँ पे लगाई क्या कि इंटरप्ट नंबर इंटू एट, ठीक है ना। पहले जो नंबर मिलेगा वो डेसिमल में मिलेगा, उसको हेक्साडेसिमल में चेंज किया तो हमें वेक्टर एड्रेसेस मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम सॉफ्टवेयर इंटरप्ट्स को एक्सप्लेन कर सकते हैं। So this is all about this unit number two. Thank you everyone for listening और वॉचिंग this video.